हेलो फ्रेंड्स, DRISHTI में आपका स्वागत है और मैं हूं आनंद। दोस्तों, इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश मुख्य परीक्षा में आए प्रश्नों पे चर्चा करेंगे। हमारी चर्चा तीन चरणों में होगी, जिसमें पहले हम कंसेप्ट की बात करेंगे कि अवधारणा क्या है, उसके बाद उस उत्तर में हमें क्या लिखना है उसकी बात करेंगे, और दोस्तों अंत में हम बात करेंगे उत्तर लिखने की शैली या संरचना क्या हो और हमारा उत्तर कैसे लिखा जाए। दोस्तों यहाँ पर हमने वर्ष 2018 में पूछे गए प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे और आपके सामने एक प्रश्न हमने लिया है, वो देखें आप। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के क्या उद्देश्य हैं? दोस्तों ये उत्तर आपको, इसका उत्तर आपको 100 शब्दों में देना होगा, जिसके लिए अधिकतम 6 अंक आवंटित किए गए हैं। दोस्तों यहाँ पर उत्तर कैसे लिखेंगे और उसकी शैली क्या होगी, संरचना क्या होगी, उसकी बात हम दरअसल चर्चा के अंत में करेंगे। पहले हम जरा बात करेंगे कि इस पूरे कथन का तात्पर्य क्या है और कंसेप्ट क्या है ग्राम सड़क योजना का। हमारा प्रश्न यह है कि आपको प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के उद्देश्यों के बारे में बताना है और 100 शब्दों में बताना है। दोस्तों यहाँ पर होता यह है कि हम पहले बात करते हैं कि ग्राम सड़क क्या है और क्या इसकी आवश्यकता है। दोस्तों 25 दिसंबर सन 2000 में भारत सरकार ने एक योजना को शुरू किया जिसका नाम था प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, और ये पूर्ण रूप से 100% केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना है, जिसका मतलब ये हुआ कि पूरा का पूरा जो धन है इस योजना के लिए वो भारत सरकार के द्वारा राज्यों को दिया जाएगा, ताकि राज्य अपने गांवों को दूसरे गांवों से जोड़ने के लिए सड़क का निर्माण कर सकें। दोस्तों आइए बात करते हैं कि ये है क्या। दोस्तों भारत में करीब 65% से अधिक आबादी गांव में रहती है, तो आबादी का एक बड़ा भाग ग्रामीण है, जिस पे हमें विचार करना होगा। दोस्तों हमारी खाद्य सुरक्षा के लिए हम ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर निर्भर होते हैं और खेतों से, गांवों से देश की खाद्य सुरक्षा पूरी होती है। दोस्तों किसानों की आय हमारे लिए एक महत्वपूर्ण मुद्दा है, एक महत्वपूर्ण चिंता का विषय है कि किसानों की आय को बढ़ाया जाए। दोस्तों, ये आवश्यक है कि जो क्षेत्रीय असमानताएं हैं, जो क्षेत्रीय असंतुलन है, उसे कम किया जाए। दोस्तों, ये आवश्यकता है कि जो पिछड़े वर्ग हैं, जातियां हैं, जनजातियां हैं, उनको समाज के मुख्य धारा में जोड़ा जाए। दोस्तों, यहां पे आप देखें, आबादी हमारी अधिकांश ग्रामीण है, खाद्य सुरक्षा गांव से पूरी होती है, ग्रामीण रोजगार एक महत्वपूर्ण विचारणीय उद्देश्य है। देश में क्षेत्रीय असंतुलन को हमें कम करना है, पिछड़े वर्ग, जाति या जनजातियों का विकास करना है। दोस्तों, इन सभी उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अगर एक समाधान हम ऐसा देखें, हालांकि समाधान बहुत सारे हैं, किंतु एक ऐसा उद्देश्य जिसके माध्यम से ये हो जाएगा दोस्तों, वो है कनेक्टिविटी, संयोजकता। दोस्तों, यदि ग्रामीण क्षेत्र शहरी क्षेत्रों से जुड़ जाएंगे तो आप देखें कि यहां के युवाओं को शहरों में रोजगार मिलेगा, कृषि का उत्पाद शहरों में बिकेगा, किसानों की आय बढ़ेगी और जो एरिया हमारा अभी तक वंचित था विकास से, तो विकास से वंचित क्षेत्रों का विकास किया जा सकेगा। दोस्तों, इसीलिए बात होती है कि क्षेत्रीय असमानता हो, किसानों की आय हो, पिछड़ी जातियों का विकास हो, इन सब के लिए कनेक्टिविटी, जुड़ाव बहुत जरूरी है। और दोस्तों, इसके लिए वर्ष 2000 में 25 दिसंबर को जिस योजना को शुरू किया गया उसका नाम है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। अब दोस्तों आइए जरा देखते हैं इसमें होता क्या है, इसकी विशेषताएं क्या है। अगर आप देखें दोस्तों, देश भर में ग्रामीण सड़कों, पक्की सड़कों के निर्माण के लिए इस योजना को शुरू किया गया। इसमें कहा गया वे सारे आबादी वाले क्षेत्र, ग्रामीण क्षेत्र जिनकी आबादी, तो ग्रामीण क्षेत्रों में जिसकी आबादी 500 लोगों से अधिक है और आदिवासी क्षेत्र या पूर्वोत्तर राज्य या पहाड़ी क्षेत्र या मरुस्थल वाले क्षेत्र जिनकी आबादी 250 लोगों से अधिक है, उन क्षेत्रों को पक्की सड़कों से जोड़ा जाएगा ताकि शहरी ग्रामीण संयोजकता को बढ़ावा दिया जा सके। दोस्तों, इन विशेषताओं के साथ इस तारीख को ये योजना शुरू की गई जिसमें 100% ये केंद्र प्रायोजित योजना है। दोस्तों, ये विशेषताएं हैं, ये हमारा उत्तर नहीं, विशेषताएं हैं। हमारा उत्तर तो क्या है, उद्देश्य की हमें बात करनी है, लेकिन उद्देश्यों को लिखने के लिए अगर विशेषता पता हो तो हम बहुत अच्छे से उत्तर लिख पाएंगे। तो ग्रामीण पक्की सड़कों के लिए, ग्रामीण आबादियों को शहरों से जोड़ने के लिए इस प्रकार से इस योजना को शुरू किया गया। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि इस योजना का उद्देश्य क्या है, क्या उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव्स है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की। दोस्तों, जैसा हमने देखा कि देश में क्षेत्रीय असमानता, यदि आप ग्रामीण क्षेत्रों की समस्याओं को उजागर कर लें तो आपको आंसर मिल जाएगा, जिसको हमने करने का प्रयास किया। दोस्तों, ग्रामीण देश में आप देखें, ग्रामीण क्षेत्रों की आय शहरी क्षेत्रों से कम है। ग्रामीण क्षेत्रों में जो विकास है, रोजगार है, उसका स्तर कम है। किसानों के द्वारा उत्पाद किया जाता है किंतु उनका माल बाजार तक पहुंच नहीं पाता। शहरों में अगर रहना चाहें तो उनको आके रहना पड़ेगा, किंतु यदि ऐसा करना चाहें कि वो सुबह जाकर शाम तक आ पाएं तो बिना सड़कों के वो संभव नहीं है। दोस्तों, ग्रामीण अर्थव्यवस्था हो, ग्रामीण रोजगार हो, पिछड़े जनजातियों का विकास हो, क्षेत्रीय असंतुलन दूर करना हो, किसानों की आय बढ़ानी हो, खाद्य सुरक्षा बढ़ानी हो और एक सशक्त भारत का निर्माण करना हो, इन सभी उद्देश्यों के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को आरंभ किया गया। अब दोस्तों, यहां पर हम अगर उत्तर लिखना चाहें तो आइए देखते हैं उत्तर में क्या लिखेंगे। हमारा प्रश्न है, अभी हम इस उत्तर के मुख्य शरीर पे आते हैं, मुख्य भाग पे आते हैं, फिर हम उत्तर में क्या-क्या लिखेंगे, हमारी शैली क्या होगी, उसकी बात भी करेंगे। दोस्तों, प्रश्न स्पष्ट है, सिंपल है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के उद्देश्य क्या हैं। आप देखें, ग्रामीण शहरी संयोजकता मतलब कनेक्टिविटी या जुड़ाव, ग्रामीण उत्पादों का विपणन मतलब मार्केटिंग, ग्रामीण आय की वृद्धि, ग्रामीण युवाओं को रोजगार, क्षेत्रीय असंतुलन में कमी या समाप्ति, कृषि उत्पाद या ग्रामीण क्षेत्रों में नवाचार, आधुनिकीकरण का विस्तार। दोस्तों आप देखें, ग्रामीण अर्थव्यवस्था के लगभग सभी पहलुओं के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना अनिवार्य है, आवश्यक है। दोस्तों ग्रामीण क्षेत्रों में आप देखें जो लघु उद्योग हैं उनका विकास और सबसे महत्वपूर्ण विकेंद्रीकृत विकास, जिसका मतलब है कि विकास केवल शहरों में ना हो, लोगों के समीप गांवों में भी हो, डिसेंट्रलाइज्ड हो। दोस्तों उसके लिए शुरू किया गया है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। आप देखें दोस्तों, ये हमारे उत्तर की कुछ मुख्य बातें हैं, जैसा मैंने यहां पे भी लिखा था, चाहे वो ग्रामीण कृषि उत्पाद हो, किसानों की आय हो, असंतुलन हो, पिछड़े वर्गों का विकास हो, तो यहाँ पे आप ये भी ऐड कर सकते हैं जनजातियों का मुख्य धारा में प्रवेश या समानतापूर्ण समावेशी विकास।
दोस्तों, इन सभी कारणों के लिए, इन सभी उद्देश्यों के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को शुरू किया गया। ये हमारे डिस्कशन का एक भाग है। हमने अभी देखा ग्राम सड़क योजना की विशेषता क्या है और हमने देखा कि ये उसके उद्देश्य हैं। अब दोस्तों बात आती है कि उत्तर कैसे लिखा जाए और उत्तर में क्या हमारी शैली हो, क्या हमारे अतिरिक्त जानकारी हो। फिर हम अतिरिक्त कुछ जानकारी की बात करेंगे। दोस्तों आप देखें, हमें सौ शब्दों में अपना उत्तर देना है। किसी भी ऐसे अधिक उत्तर शब्दों वाले प्रश्न के उत्तर में हम एक सामान्य परिचय देकर अपना उत्तर शुरू करते हैं, जिसको हम इंट्रोडक्शन कहते हैं। उसके बाद हमारी उत्तर का जो मुख्य भाग है, जो पूछा गया है, जो मुख्य भाग है वो लिखा जाता है। और अंत में एक निष्कर्ष, जिसे हम कंक्लूजन कहते हैं, उसे देकर उत्तर की समाप्ति दोस्तों की जाती है। पहली बात तो ये ये सौ शब्दों का बंटवारा ऐसे होगा कि आमतौर से 10 से 15 शब्दों में हम एक परिचय दोस्तों देते हैं। परिचय क्या होगा उसकी हम बात कुछ देर में करेंगे। और दोस्तों करीब 10 से 15 शब्दों में ही हम अपने निष्कर्ष को भी लिखते हैं, जिसके बाद हमारे पास 70 से 80 शब्द बचते हैं अपने मुख्य पूछे गए भाग को लिखने के लिए। तो यहां पे देखें आप कि सबसे पहला काम तो हम ये करेंगे, किसी भी प्रश्न का उत्तर लिखना हो, खासकर 100 शब्दों का हो या 300 शब्दों का हो, वहां पर आप एक ये विचार करेंगे कि हमें 10-15 एक परिचय है, एक हमारा मुख्य भाग है, एक हमारा निष्कर्ष है, वो हमें लिखना है। अब इसके बाद दोस्तों हमारा उत्तर शुरू होगा। अब आप ये देखें परिचय में क्या लिखा जाए। दोस्तों ऐसा है कि जो परिचय होता है वो आमतौर पे एक पृष्ठभूमि होती है, एक परिभाषा होती है जिससे आप अपना उत्तर शुरू कर सकते हैं। दोस्तों यहां पर आप देखिए कि हमारे हमने इस उत्तर के या इस कंसेप्ट के विशेषताओं का जिक्र पहले किया। हमने देखा कि ग्राम सड़क योजना है क्या। तो यदि हमें यह बताना है उत्तर में कि ग्राम सड़क योजना का उद्देश्य क्या है, तो पहले ये बताना पड़ेगा कि वो है क्या। तो उद्देश्य से पहले हम उसकी विशेषता को अगर लिख दें तो वो हमारा परिचय बन जाएगा। दोस्तों यहां पर क्या करेंगे आप, इस तिथि, ये इसकी स्थिति, मतलब ये तारीख है और ये उसकी स्थिति, कौन पैसे लगा रहा है, इसको लिखकर आप ग्रामीण सड़कों या ग्रामीण पक्की सड़कों के निर्माण के संदर्भ में एक परिचय लिख सका बता सकते हैं कि वर्ष 2000 में 25 दिसंबर को पक्की ग्रामीण सड़कों के निर्माण के लिए पूर्ण रूप से केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना को ग्राम सड़क योजना कहा गया। तो यहां पर अगर मैं परिचय लिखूं तो परिचय कुछ इस प्रकार होगा कि 25 दिसंबर 2000 को पक्की ग्रामीण सड़कों के निर्माण हेतु भारत सरकार द्वारा 100% रूप से प्रायोजित केंद्रीय योजना के रूप में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का अनावरण किया गया या की शुरुआत की गई। दोस्तों यहां पे आप देखें, ये हमारा बहुत सटीक, स्पष्ट, प्रभावी परिचय बनेगा, जहां पे आपने तिथि लिख दी है, स्टेटस बना दिया और क्या उद्देश्य है या उसके लिए आपने भूमिका बना दी है। अब दोस्तों यहां से हमारा उत्तर शुरू होगा। अब यहां से आप बताएंगे कि हमारा उत्तर का मुख्य भाग क्या है। आप देखें, हमने यहां पर बात कर ली परिचय की, तो परिचय इस प्रकार से हम पृष्ठभूमि या परिभाषा से शुरू करते हैं। फिर आप लिखेंगे इस परियोजना के, इस परियोजना के मुख्य उद्देश्य निम्न हैं। तो यहां से आप बताएंगे कि इस परियोजना के मुख्य उद्देश्य निम्न हैं और आपका दोस्तों उत्तर शुरू हो जाएगा। जो हमने लिखा, पहला बिंदु, ग्रामीण शहरी कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए या गांवों को मुख्यालय से जोड़ने के लिए। तो गांवों को मुख्यालय से जोड़ने के लिए ये योजना शुरू किया गया, तो आप बताएंगे। हालांकि यहां पे आप ये भी ऐड कर सकते हैं, जैसा हमने देखा कि 500 से अधिक जो आबादी के सामान्य ग्रामीण क्षेत्र हैं और आदिवासी हो, पूर्वोत्तर हो, मरुस्थल हो, इनमें 250 से अधिक की आबादी ग्रामीण क्षेत्रों को शहरी से जोड़ने के लिए, जिला मुख्यालय से जोड़ने के लिए इसको शुरू किया गया। तो यहां पे हमारे उत्तर की जो मुख्य भाग है आप बताएंगे, कनेक्टिविटी होना चाहिए, कृषि उत्पाद के विपणन के लिए, चाहे वो दूध हो चाहे वो अन्य खाद्यान्न हो, ग्रामीण आय की वृद्धि के लिए, ग्रामीण युवाओं को रोजगार के लिए। अब देखिए एक बात और है, यदि जुड़ाव है गांव का शहरों से, तो शहरों से निवेश भी तो गांव जाता है, उद्योग का गांव में विस्तार होता है, जिसका मतलब यह है कि विकेंद्रीकृत विकास होता है, कि अब शहरों तक ही विकास केंद्रित नहीं है, वो गांवों में भी जाता है, गांव में भी निवेश करना आसान है। अगर रोड हमारे पास उपलब्ध है तो निवेश हो सकता है। और आप देखें तो ग्रामीण युवाओं को रोजगार मिलेगा, क्योंकि अब उनके घर के समीप उद्योग आएंगे। सबसे बड़ी बात, क्षेत्रीय असंतुलन में कमी आएगी, कृषि उत्पादन में प्रक्रियाओं में नवाचार आएगा, कृषि क्षेत्र में स्थित लघु उद्योगों का विकास होगा, जनजातियों का, अनुसूचित जनजातियों का विकास होगा और देश में एक समतापूर्ण विकास की जो मार्ग है वो प्रशस्त होगा। दोस्तों यहाँ पे आप देखें, हमने जो ये बनाया था कि हमारे मुख्य भाग में सत्तर अस्सी शब्द होंगे, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि चूंकि हमने यहाँ पर करीब सात आठ बिंदु लिखे हैं, आप यदि इनमें से कोई छह बिंदु भी ले लेते हैं, कोई छह बिंदु आपने लिया, उन छह पहलुओं पे आपने एक वाक्य भी लिखा होगा, तो आप देखेंगे पंद्रह शब्द का एक वाक्य आमतौर पे बन जाता है, तो पचहत्तर शब्दों का आपका मुख्य भाग पूरा हो जाता है। पचहत्तर शब्दों में आप देखिए मिनिमम अगर आप पूरे को एक्सप्लेन कर देंगे तो आराम से अस्सी नब्बे वर्ष शब्द पूरा हो जाएगा। तो आप यहां पर सत्तर पचहत्तर अस्सी शब्दों में सटीकता से देखिए, अगर आप ग्रामीण आय में वृद्धि लिखते हैं सफिशिएंट है, इसके अलावा लिखोगे तो भी उतना ही फर्क पड़ेगा। ग्रामीण आय में वृद्धि आप लिखोगे तो भी उतना ही फर्क पड़ेगा, या फिर पूरा वाक्य लिखोगे तो भी उतना ही फर्क पड़ेगा। इसीलिए जहां पर संभाव हो वहां पे कट करें, और जहां पे संभावना हो या ना हो वहां पे वाक्य को बड़ा कर दें। इस प्रकार से आप देखिए सात आठ बिंदु आराम से आप पचहत्तर अस्सी शब्दों में लिख पाएंगे। अब दोस्तों इसके बाद हमने देखा कि मुख्य भाग हमने लिख के देख भी लिया, वो आप कर लेंगे। अब आता है दोस्तों निष्कर्ष की बात। निष्कर्ष क्या हो, अब जरा उसकी बात करें तो पंद्रह शब्द ही आपके पास बचे होंगे जिसमें आपको निष्कर्ष लिखना है। क्या लिखें, आइए उसकी बात करें। निष्कर्ष आमतौर पे भविष्यात्मक होता है। निष्कर्ष कुछ ऐसा होता है जिसमें हम भविष्य की कल्पना करते हैं, सुझाव देते हैं। तो कोई सुझाव हो।
वो आएगा, कोई ऐसी समाधान हो वो दिया जाएगा, या फिर कोई समस्या ऐसी आपको लगे उसको एक वर्ड में लिखकर आप उसका समाधान भी दे सकते हैं। अब देखिए दोस्तों यहां पर क्या होगा कि आज 2022 में करीब 22 वर्ष बीत चुके हैं इस योजना के शुभारंभ में, किंतु क्या आज गांव की स्थिति बहुत अच्छी है? इसका मतलब यह है कि ग्रामीण सड़क निर्माण की प्रगति धीमी है, या फिर जो विकास का उद्देश्य हम लेके चले थे वो पूरा नहीं हुआ। दोस्तों यहां पर क्या है, निष्कर्ष में हम ये दे सकते हैं कि सड़कों के निर्माण की गति को बढ़ाया जाए। पक्की सड़कों में आप देखिए ऐसा होता है बहुत बार कि सड़क बनती है, बारिश आता है, बारिश के बाद सड़क टूट जाती है और ये स्थिति चलती रहती है। तो यहाँ पर सड़क निर्माण में जो भ्रष्टाचार है, सड़क निर्माण की गुणवत्ता है, सड़क निर्माण की जो गति है, उन पर काम करने की जरूरत है। तो आप देखेंगे कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, अब देखिए आपका उत्तर क्या, निष्कर्ष क्या होगा। क्योंकि हमने पहले परिचय लिखा, हमने इसके बाद जो मुख्य भाग है वो लिख दिया जिसमें उद्देश्य लिखे, फिर आप लिखेंगे इन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए ग्राम सड़क या सड़कों के निर्माण की गति, गुणवत्ता और निर्माताओं की जवाबदेही सुनिश्चित करने की आवश्यकता है। दोस्तों हमारा बहुत सटीक प्रभावी निष्कर्ष हो गया कि आप बताएंगे कि इन उद्देश्यों की प्राप्ति तब होगी जब ग्राम सड़कों के निर्माण की गति बढ़ेगी, गुणवत्ता बढ़ेगी और जो बनाने वाले हैं उनकी जवाबदेही होगी, तभी जाकर ये सड़क जिस उद्देश्य से योजना शुरू की गई है उसका लाभ हमें मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखें आप, ये भी आपका आराम से पंद्रह शब्द में ये उत्तर आपका पूरा हो जाएगा। इसके साथ दोस्तों हमारा ये जो उत्तर है उसमें क्या-क्या बातें होंगी हमने उसको देख लिया, लेकिन अब जरा कुछ और की बात करते हैं। दोस्तों आप देखें, ग्रामीण विकास यहां पर हमारा एक अतिरिक्त पहलू है जिसके लिए काफी ऐसे प्रयास किए गए। जैसे आप देखिए, प्रधानमंत्री सांसद आदर्श ग्राम योजना। दोस्तों ये भी एक ऐसा प्रयास था जिसकी शुरुआत 2014-15 के आसपास की गई ताकि ग्रामीण विकास को किया जा सके, जिसमें कहा गया कि जो भी एमपी हैं, सांसद हैं, तो लोकसभा राज्यसभा मिलाकर करीब 800 प्लस सांसद हैं, उन्हें एक गांव गोद लेना है और 2019 तक उन्हें एक एक गांव को विकसित करना था। इसका मतलब ये था कि शायद 2019 तक अगर योजना सफल होती तो 800 प्लस गांव विकसित होते और उसके बाद 19 में हर एक गांव के साथ साथ दो और गांव गोद लिए जाते तो टोटल करीब तीन गांव प्रति सांसद विकसित होता। तो देश में 2400, क्योंकि 800 से अधिक सांसद हैं तो पहले चरण में एक गांव और अगले चरण में दो और गांव, तो टोटल तीन गांव का विकास सांसद करते तो 2400 गांव का विकास होता। इसका मतलब यह है कि देश में 2400 अलग अलग गांव आदर्श गांव बनते जो ग्रामीण विकास को बढ़ाते। दोस्तों इसके अलावा कृषि का विकास है, उसका प्रयास किया गया है। दोस्तों वैसे भी आप देखें इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कुछ योजनाएं हैं, जैसे औद्योगिक गलियारे हैं। अब मान लीजिए भारत के अलग अलग भाग में, भारत के अगर हम पश्चिमी भाग को देखें तो उत्तर प्रदेश के दादरी से होता हुआ एक गलियारा बनाया जा रहा है जिसका नाम है दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा, दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। इसका नाम है दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा। दोस्तों इसका फायदा यह होगा कि जो भी इस गलियारे के बीच में शहर आते हैं, जैसे आप देखिए मध्य प्रदेश का धार जिला, तो मध्य प्रदेश के धार जिले से भी ये गुजरेगा। अब होगा क्या कि धार एक औद्योगिक केंद्र के रूप में विकसित होगा और यदि हमने धार जिले के आसपास के गांवों को ग्राम सड़क योजना से जोड़ दिया तो जो लाभ इस गलियारे से धार को मिलेगा वो अलग अलग जनजाति और पिछड़े क्षेत्रों को पहुंचेगा। तो इस प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के मुख्य लाभ को लेने के लिए दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर गलियारों का होना भी जरूरी है। तो कृषि अगर हम देखें तो सांसद आदर्श ग्राम योजना हो, दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा हो, कृषि का विकास हो, खाद्य प्रसंस्करण आदि के उद्योग हों, जिन आप देखिए आमतौर पे गांव में कृषि और गतिविधियां आसपास ज्यादा होती हैं, तो वहां पर वैसे उद्योग लगाए जाएं जो उन उत्पादों का प्रसंस्करण करें। मान लीजिए हमने गांव में लगा दिया है दूध के प्रसंस्करण का प्लांट, कि दूध आसपास से लेकर उसमें वो कन्वर्ट करके दही, छाछ आदि बनाते हैं। तो जो किसान हैं गांव के, आदिवासी हैं, उनके उत्पादों का वितरण बहुत अच्छे से होगा, क्योंकि वो प्रसंस्करण में चला जाएगा तो माल खराब भी नहीं होगा। दोस्तों ग्राम सड़क योजना के अलावा ग्रामीण विकास के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रामीण जो अर्थव्यवस्था है उससे संबंधित गतिविधियों को दिया जाए, जैसे खाद्य प्रसंस्करण है, कृषि विकास है, गलियारे हैं, और इस प्रकार की योजनाएं बनी तो थी, किंतु इनकी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि हम किस आधार पे, किस स्तर पे ये काम कर रहे हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर हम देखें तो इस प्रश्न के संदर्भ में हमने उत्तर की बात तो कर ली है, अब जरा एक बार अंत में हम इसको समा, समाप्त करते हैं। आप देखें तो हमारा प्रश्न बहुत स्पष्ट है कि ग्राम सड़क योजना के उद्देश्य क्या हैं, ये हम जानते हैं। हमने लिखा परिचय, और परिचय में हमने लिखा कि कब ये योजना शुरू हुई है, केंद्र द्वारा प्रायोजित है सौ प्रतिशत, और इसमें 500 से और 250 से अधिक की आबादी के क्षेत्रों को जोड़ा जाएगा, जिसके उद्देश्य निम्न है। उद्देश्यों में ये ध्यान रखें आप कि जब भी उद्देश्य लिखें तो आप अलग अलग पहलुओं को जरूर टच करें। मतलब ये हुआ कि आप बताएंगे कि खेती है, नवाचार है, उद्योग है, रोजगार है, ग्रामीण आय है, इन सभी पहलुओं को टच करना जरूरी है, तब जाके आपका ये उत्तर का एक पार्ट बनेगा। अंत में आप बताएंगे कि गुणवत्ता है, गति है और जवाबदेही अगर बढ़ जाएगी तो ग्राम सड़क योजना का लाभ मिलेगा। और अंत में आप ये भी ऐड कर सकते हैं कि सांसद आदर्श ग्राम योजना हो या गलियारे हो, खाद्य प्रसंस्करण हो, इनसे भी ग्रामीण विकास का उद्देश्य पूरा हो जाएगा, जो उद्देश्य ग्राम सड़क योजना ने देखा था। दोस्तों इस प्रकार से हमारा ये उत्तर समाप्त होगा, जिसमें हमने लिख के देखा कि परिचय होगी मुख्य भागों का और एक निष्कर्ष को लिख कर लिखकर हमारा उत्तर समाप्त किया जाएगा। दोस्तों ये उत्तर समाप्त होता है और हम अगले वीडियो में अगले प्रश्न को लेकर मिलेंगे और बात करेंगे कि किसी प्रकार से किस प्रकार उत्तर कैसे लिखा जाए, कंटेंट क्या हो, उसकी संरचना आदि क्या हो। लेकिन ध्यान रखें आपकी इस प्रकार के सौ शब्दों के प्रश्न में एक प्रॉपर संरचना जरूरी है, क्योंकि आपका उत्तर एक पहलू है, उससे पहले की जो बातें हैं, विशेषताएं हैं और निष्कर्ष है, इसको देने से जो अंक हैं उसको बढ़ाने के रास्ते हमारे खुल जाते हैं। दोस्तों ये था आज के वीडियो की बात। मिलते हैं अगले वीडियो में और अगले प्रश्न को लेकर हाजिर होंगे। देखते रहें DRISHTI। धन्यवाद।